नमस्कार दोस्तों, आपको पता होगा कि भारत के द्वारा सबसे ज्यादा Palm-Oil का इंपोर्ट कराया जाता है। जो एडिबल ऑयल होता है, जो हम कुकिंग में इस्तेमाल करते हैं, सबसे ज्यादा भारत इंपोर्ट कराता है। और यहां पर हुआ क्या है कि Indonesia, जो कि विश्व का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है Palm-Oil का, वहां पर क्राइसिस आ रखी है। ये आप देख पाओगे, Indonesia the world's biggest producer has a palm oil crisis. तो इसको डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, क्या कारण है और भारत पर कैसा असर करेगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले ध्यान रखना है, अगर आप कोई भी कोर्स अगर आज आप परचेस करते हैं, UPSC, जुडिशरी, बैंकिंग या फिर अगर आप स्टॉक मार्केट के बारे में सीखना चाहते हैं, तो आप यूज कर सकते हैं कोड अंकित थर्टी थ्री हमारे ऐप पर और या फिर हमारे वेबसाइट पर। वहां पर आपको 33% डिस्काउंट के साथ आज, सिर्फ आज जो है डबल वैलिडिटी भी मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है। देखिए, ये बहुत ही रेयर होता है किसी भी देश के लिए कि वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है किसी कमोडिटी का और लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है, उसके बावजूद भी उनके खुद के डोमेस्टिक में शॉर्टेजेस देखने को मिल रहा है। मतलब कि Palm-Oil का बड़ा प्रोडक्शन किया जाता है Indonesia के अंदर, लेकिन उसके बावजूद भी Indonesia में वहां के लोगों के लिए Palm-Oil बचा नहीं है। लंबी लंबी कतारें लग रही हैं वहां पर शॉप्स पर कि लोग Palm-Oil को खरीदना चाहते हैं, क्योंकि कुकिंग में बड़े तौर पर इस्तेमाल किया जाता है, जिसको हम एडिबल ऑयल कहते हैं, जैसे सनफ्लावर ऑयल हो गया। तो इसी तरह से palm oil, sunflower oil, soybean oil, इसको कुकिंग में इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन Indonesia में लोगों को यह मिल नहीं रहा है। और यहां पर आप देख सकते हो कि जो आंकड़ा बताया गया है कि अक्टूबर सितंबर में जो इसका प्रोडक्शन है Indonesia में, वो है करीब 45.5 मिलियन टन्स के आसपास, जो कि आप कह सकते हो कि जो दूसरा बिगेस्ट प्रोड्यूसर है Palm-Oil का, मलेशिया, उससे 60% ज्यादा है। मलेशिया में आप देखिए 18.7 मिलियन टन्स का और Indonesia में 45.5 मिलियन टन्स का। कहने का मतलब है कि Indonesia जैसी जगह पर जो कि लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, वहां पर भी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। और आप देख सकते हो यहां पर बताया जा रहा है कि एक लीटर का जो प्राइस है Palm-Oil का, 1 लीटर का जो प्राइस है वो 14,000 इंडोनेशियन रुपया से बढ़कर 22,000 इंडोनेशियन रुपया। आप चौंक मत जाना, डर मत जाना कि 14,000 इतना ज्यादा। देखो ये बेसिकली वन डॉलर है, मतलब वन डॉलर से भी आप कम कह सकते हो, करीब one dollar equals to around 14,000 Indonesian रुपया, मतलब चौहत्तर पचहत्तर रुपए आप कह सकते हो भारत के हिसाब से। तो ये 14,000 से बढ़कर अचानक से 22,000 आपको देखने को मिलेगा। फर्स्ट ऑफ फरवरी को इसके लिए यहां पर सरकार ने एक कदम उठाया, अ, दो महीने पहले, और ये कहा कि जो रिटेल प्राइसेस है उसके ऊपर हम सीलिंग लगा रहे हैं, कैप लगा रहे हैं, और कह दिया कि 14,000 इंडोनेशियन रुपए से ज्यादा कोई भी रिटेलर इसको बेच नहीं सकता। लेकिन इसकी वजह से हुआ क्या कि जब आप प्राइस कैप लगा देते हो, अचानक से मार्केट में से, मार्केट में से जो ऑयल है वो डिसअपियर हो गया, कोई बेचना नहीं चाह रहा था, होर्डिंग्स की खबरें आ रही थी। और इसकी वजह से क्या हुआ, क्योंकि ऑयल बिक नहीं रहा था मार्केट में, तो लोग लंबी लंबी कतारें लगाकर खड़े हुए थे, उनको ऑयल चाहिए था, खाना बनाने के लिए ऑयल नहीं बचा।
इसके अलावा यहां पर सरकार ने एक और कदम लिया कि एक्सपोर्ट के ऊपर कर्व लगा दिया। यह कहा सरकार ने कि जो भी एक्सपोर्टर होगा उसको अपना 20% हिस्सा डोमेस्टिक मार्केट में बेचना पड़ेगा। और आगे चलकर यहां पर सरकार ने यह भी किया कि 20% से बढ़ाकर उसको 30% कर दिया, मतलब कि 30% एटलीस्ट हिस्सा उसको डोमेस्टिक मार्केट में बेचना पड़ेगा, वो सब कुछ एक्सपोर्ट नहीं कर सकता, ताकि डोमेस्टिक में Indonesia के पास ऑयल बचा रहे। तो यहां पर क्वेश्चन ये आएगा कि ये पूरा जो क्राइसिस देखने को मिल रहा है Indonesia में, उसका कारण क्या है, रीजन क्या है। देखो दो मेन कारण है, मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। जो सबसे पहला कारण है वो है सप्लाई डिसरप्शन। अब सप्लाई डिसरप्शन में अगर आप देखोगे तो इसमें भी आपको दोनों चीज मिलेगी, मैन मेड डिसरप्शन और नेचुरल जो क्राइसिस चल रहा है, ठीक है। तो पहले हम सप्लाई डिसरप्शन की बात करते हैं। सबसे बड़ा कारण है यूक्रेन और रशिया। यूक्रेन रशिया अगर आप देखोगे तो देखो वहां पर उनके द्वारा Palm Oil को प्रोड्यूस नहीं किया जाता, लेकिन वो प्रोड्यूस करते हैं सनफ्लावर ऑयल, ठीक है। मैं आपको अभी रिलेशन बताऊंगा क्या है। तो रशिया और यूक्रेन सनफ्लावर ऑयल अगर आप देखोगे तो 80% प्रोडक्शन ट्रेड करते हैं सनफ्लावर ऑयल का। और जैसे इसको अगर आप कंपेयर करो Indonesia और मलेशिया के साथ, तो Indonesia और मलेशिया पूरे विश्व में 90% का ट्रेड करते हैं। तो सनफ्लावर ऑयल के मामले में यूक्रेन और रशिया काफी नंबर वन है, और Palm Oil के केस में Indonesia और मलेशिया एक साथ हैं। तो यहां पर रशिया के द्वारा जो इन्वेजन किया गया उसकी वजह से सनफ्लावर ऑयल का सप्लाई नहीं हो पा रहा था। ये जो ब्लैक सी वगैरह का आपका जो ट्रेड है इसकी वजह से हो नहीं पा रहा था। जाहिर सी बात है यहां पर वॉर चल, वॉर जैसा सिचुएशन था। तो इसकी वजह से हुआ क्या कि सनफ्लावर ऑयल का जो सप्लाई है विश्व में वो यहां पर कम देखने को मिलेगा। तो ये तो हमने क्या समझा, ये तो मैन मेड क्राइसिस है क्योंकि दो कंट्रीज आपस में लड़ाई कर रहे हैं। दूसरा इसके अंदर जो नेचुरल, नेचुरल जो कारण है वो ये है कि साउथ अमेरिका के अंदर जो सोयाबीन ऑयल है उसकी सप्लाई में कमी आ गई। क्यों? क्योंकि वहां पर ड्राउट जैसा सिचुएशन आ रखा है। तो साउथ अमेरिका में जो ब्राजील है, अर्जेंटीना है, पैराग्वे हो गया, ये सब अगर आप देखोगे तो उनका जो आउटपुट है, जो प्रोडक्शन है, वो 9.4% गिरा है, जो कि पिछले 6 वर्षों में सबसे कम है आप कह सकते हो। और इसी की वजह से एक तो रशिया यूक्रेन क्राइसिस में जो सनफ्लावर ऑयल मैंने आपको बताया, और साउथ अमेरिका में यहां पर जो सोयाबीन ऑयल है, अब ये दोनों में अगर कमी आएगी तो आप खुद सोचिए इसका प्रेशर कहां पर जाएगा, ये जाएगा Palm Oil के केस में। तो अचानक से Palm Oil का जो डिमांड है वो बढ़ रहा है, सप्लाई कम है। तो इसीलिए जो पहला कारण आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि सप्लाई जो डिसरप्शन आया है सन, सनफ्लावर ऑयल और सोयाबीन ऑयल में, उसकी वजह से पूरा प्रेशर चला गया है Palm Oil की तरफ, और इसी की वजह से इसकी अवेलेबिलिटी जो है वो नहीं हो पा रही है। तो एक ये कारण हो गया। दूसरा कारण है डाइवर्जन। डाइवर्जन जब मैं कहता हूं तो बेसिकली आपने देखा होगा आजकल बहुत चर्चा चल रही है पिछले कुछ वर्षों से कि बायोफ्यूल के बारे में, मतलब जो डीजल है, पेट्रोल है, उसमें ब्लेंडिंग किया जाए ऑयल का, राइट। जिससे क्या होता है कि अगर आप जैसे भारत जैसे देश में आप देखो तो सरकार ने नियम लाया है कि 5% से 7.5% कर दिया ब्लेंडिंग ऑफ एथेनॉल, एथेनॉल आपने सुना होगा। तो इसी प्रकार से Indonesia ने क्या किया, 2020 में कंपल्सरी कर दिया कि डीजल के अंदर 30% ब्लेंडिंग की जाएगी Palm Oil की। आ रहा है समझ में? तो 30% जो क्रूड ऑयल है उसमें से 30% उसमें जो है Palm Oil होगा डीजल के अंदर।
और क्योंकि Palm-Oil का डाइवर्जन हो रहा है बायोफ्यूल के केस में, इसी की वजह से जो डोमेस्टिक के लिए कुकिंग ऑयल होता है, एक्सपोर्ट के लिए जो ऑयल होता है, वो नहीं बच पा रहा है। इसके अलावा यहां पर यह भी आप देख सकते हो कि रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से जो क्रूड ऑयल का प्राइस बढ़ गया, इतना ज्यादा बढ़ गया है, सौ डॉलर के ऊपर अभी आपको देखने को मिलेगा क्रूड ऑयल का प्राइस। इसकी वजह से भी ये बहुत अट्रैक्टिव हो गया है, लोग ज्यादा से ज्यादा ब्लेंड करना चाहते हैं क्रूड ऑयल को, क्रूड ऑयल और जो Palm-Oil है। तो ये जो डाइवर्जन हो रहा है Palm-Oil का, कुकिंग से लेकर ये चला जा रहा है आपका बायोफ्यूल की तरफ, ये एक बड़ा कारण है। आई होप कि आप समझ गए होंगे। तो ये तो हमने कारण समझ लिया। अब आखिरी में क्वेश्चन ये आता है कि इसका भारत के ऊपर इंपैक्ट क्या करेगा। देखो भारत के लिए बड़ा इंपैक्ट होगा क्योंकि India is world's biggest vegetable oil importer. जी हम सबसे ज्यादा ऑयल जो है इंपोर्ट कराते हैं। हर साल आप देख सकते हो 14 से 15 मिलियन टन्स का जो एडिबल ऑयल है। अब एडिबल ऑयल में बहुत सारी चीजें हैं जैसे Palm-Oil, लेकिन सबसे ज्यादा हम Palm-Oil मंगाते हैं 8 टू 9 मिलियन टन। उसके बाद सोयाबीन ऑयल मंगाते हैं हम, इंपोर्ट कराते हैं 3 से 3.5 मिलियन टन, सनफ्लावर 2.5 मिलियन टन। देखिए अभी तक क्या होता था, जो Palm-Oil हम इंपोर्ट कराते थे वो सबसे ज्यादा हम Indonesia से कराते थे। मैं आपको आंकड़ा दिखाता हूं, ये 2015-16 से लेकर अभी तक का ये आप आंकड़ा देख सकते हो क्रूड Palm-Oil. और ये देखिए देखिए Indonesia से हम सबसे ज्यादा मंगाते थे 45 मिलियन टन, देखिए 2017-18 में आपको देखने को मिलेगा। तो दूसरे नंबर पर आता था मलेशिया, लेकिन 2021-22 में इस साल का आप देखो, यहां पर देखिए ध्यान से सबसे नीचे वाले कॉलम में, यहां पर क्या हुआ है कि मलेशिया ने ओवरटेक कर लिया है। मतलब कि इस साल हमने मलेशिया से ज्यादा Palm-Oil मंगाया है इन कंपैरिजन टू Indonesia. और इसका कारण क्या है, क्योंकि खुद Indonesia के अंदर वहां पर क्राइसिस आ रखी है। तो आई होप कि ये चीज आप समझ गए होंगे। इसके अलावा सिक्सटीन्थ और सेवनटीन्थ मार्च को फाइनली Indonesia की सरकार ने क्या किया कि जो कर्ब लगाया था एक्सपोर्ट के ऊपर कि 30% आपको डोमेस्टिक में सेल करना है, उसको हटा दिया। जो रिटेल प्राइसेस के ऊपर जो रिस्ट्रिक्शंस लगा दिया था, कर्ब लगा दिया था, सीलिंग लगा दी थी, उसको भी यहां पर हटा दिया गया है। लेकिन इसके साथ साथ यहां पर यह कर दिया Indonesia ने कि टैक्स लगा दिया। अगर Indonesia से कोई भी एक्सपोर्ट कर रहा है ऑयल को, भारत अगर हम मंगा रहे हैं तो हमें ज्यादा पेमेंट करना होगा, तो इसकी वजह से प्राइसेस भी बढ़ गए हैं। अब आप देखो यहां पर पर टन में 175 डॉलर से लेकर 375 डॉलर के आसपास प्राइस इंक्रीज किया गया है पर टन के हिसाब से। और जाहिर सी बात है क्योंकि भारत काफी ज्यादा ऑयल मंगाता है तो इसका डायरेक्ट असर भारत के अंदर देखने को मिलेगा और इसीलिए भारत में भी इसका जो प्राइस है वो लगातार इंक्रीज होता जा रहा है। और ये भारत के लिए चिंता की बात है, क्यों? क्योंकि भारत, अब देखो यहां पर क्या है कि ये, ये लगा दिया गया है, आपका टैक्सेस लगा दिया गया है और यहां पर कब लगाया जा रहा है, तो भारत को इसकी आदत डालनी पड़ेगी कि Indonesia से अब थोड़ा कम सप्लाईज आएगा, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम है यहां पर। अब देखते हैं आके चीजें होती हैं कि नहीं। ऑल्दो मैं आपको बता दूं कि अभी थोड़ा सा रिलैक्स हुआ है वहां पर जो प्राइस है, लेकिन स्टिल हम कह सकते हैं कि आगे आने वाले समय में भारत के लिए चिंता की बात है। और इसीलिए भारत के सरकार के द्वारा कुछ प्रोडक्शन वगैरह को लेकर बातें कही गई हैं कि Palm-Oil जो है वो स्पेशली नॉर्थ ईस्ट रीजन हो गया, अंडमान निकोबार हो गया, वहां पर हम कहीं ना कहीं इसका प्रोडक्शन कर सकते हैं। तो देखते हैं आगे क्या होता है नहीं होता, बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से ये जो पूरा क्राइसिस था वो आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो भारत के द्वारा जितना भी एडिबल ऑयल का डिमांड किया जाता है उसमें से कितना परसेंट हम इंपोर्ट के माध्यम से फुलफिल करते हैं? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहां पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाएंगे। और जैसा मैंने बताया, अगर आप आज ये कोर्सेज खरीदते हैं UPSC, जुडिशरी, बैंकिंग कुछ भी, तो आज आपको 33% डिस्काउंट के साथ साथ डबल वैलिडिटी भी मिलेगा। यहां पर आपको कोड इस्तेमाल करना है अंकित 33। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.